नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube चैनल पर। आज के इस वीडियो में दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण से टॉपिक पर अपन बात करने वाले हैं। जो भी फील्ड वेटनरियन है, जो भी फील्ड प्रैक्टिशनर हैं, उनके सामने कई बार कंडीशंस आ जाती है कि जैसे किसी डॉग ओनर का कॉल आ गया या डॉग के केस उनको हैंडल करने हैं, उस स्थिति में उनके सामने दुविधा आती है कि कौन सा इंजेक्शन यूज में लें, कौन सा नहीं लें। क्योंकि जनरली अपन कैटल बफेलो या जो लार्ज एनिमल है उनका ट्रीटमेंट करते हैं, डॉग के केसेस बहुत कम देखने को मिलते हैं। जो गाँव में जो प्रैक्टिस करते हैं लोग, बिल्कुल रूरल एरियाज़ में जो प्रैक्टिशनर हैं, उनके सामने ये दुविधा बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन ऐसे कुछ इंजेक्शंस की बात करेंगे जिनको डॉग में लगाया जाना सेफ होता है, डॉग में आसानी से अपन इनको उपयोग में ले सकते हैं। तो आज का वीडियो अपन शुरू करते हैं। उससे पहले अपने वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बहुत ही इन्फॉर्मेटिव ये वीडियो होने वाला है, और अधिक से अधिक लोगों के साथ इसको शेयर कर दीजिए ताकि उपयोगी ज्ञानवर्धक एवं ऑथेंटिक जानकारी अधिक से अधिक लोगों के पास पहुंच जाए। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं अपन की फील्ड में कौन से केसेज अपने को देखने को मिलेंगे डॉग से रिलेटेड। जनरली जो केस देखने को मिलते हैं उनसे संबंधित जो ट्रीटमेंट होता है उनके बारे में अपन बात करते हैं। सबसे पहला केस अपने को यहाँ पे देखने को मिलेगा फीवर का। तो फीवर की कंडीशन में दोस्तों जो एंटीपायरेटिक एजेंट होता है वो यूज में लेते हैं अपन मेलोक्सिकैम। मेलोक्सिकैम एक एन एस ए I D है, non steroidal anti inflammatory drug है, जिसका उपयोग अपन डॉग के लिए कर सकते हैं। मेलोक्सिकैम के अलावा अपन या डेराकोक्सिब का उपयोग कर सकते हैं या फिरोकोक्सिब का उपयोग कर सकते हैं या कारप्रोफेन को भी अपन यहाँ पे काम में ले सकते हैं। तो ये कुछ एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स होती है जिनका इंजेक्शन अपन डॉग के केस में उपयोग में ले सकते हैं। इसके अलावा बात करें जनरल जो केस मिलेगा अपने को वो मिलेगा डर्मेटाइटिस का या स्किन इन्फेक्शन का, ईचिंग का, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, जैसे कोई भी डॉग ओनर है वो कॉल करके यही बताएगा कि इसके बाल झड़ रहे हैं या स्किन पे रैशेज हो गए हैं या बहुत ज़्यादा एक्टोपैरासाइट्स वो बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो उस स्थिति में अपने को इंजेक्शन आइवरमेक्टिन का उपयोग करना होता है जो कि अपन सबक्यूटेनियसली लगाते हैं। अब डॉग से रिलेटेड जो भी केसेज होते हैं उनकी एक लिस्ट, एक प्लेलिस्ट अपने यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध है, जिसका लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उपलब्ध करा दूंगा। आप वहां जाके उसको निश्चित रूप से देखिए तो आपकी जो डॉग की प्रैक्टिस है वो निश्चित रूप से उसमें फ़ायदा आपको मिलेगा। इसके बाद में अपन बात करते हैं दोस्तों जो जनरल केस देखने को मिलेगा अपने को वो मिलेगा वोमिटिंग का या डायरिया का। वोमिटिंग और जो डायरिया के केसेज होते हैं उनमें अपन काम में लेते हैं, एक तो एंटीमेटिक एजेंट लगाते हैं, यानी उल्टी को रोकने वाली जो दवा होती है मेटक्लोप्रोमाइड, उसका इंजेक्शन काम में लेते हैं। इंजेक्शन पेरिनोम अपन वहाँ पे काम में ले सकते हैं। उसके अलावा इंजेक्शन पेंटाप्रोजोल है, इंजेक्शन रेंटेक है, ये सारे इंजेक्शन अपन उल्टी और दस्त के केस में काम में लेते हैं। उसके अलावा अगर जो स्टूल है उसका या उल्टी है उसमें ब्लड भी कई बार देखने को मिलता है, तो ब्लडी डायरिया की कंडीशन में या ब्लडी वोमिशन की कंडीशन में अपन इंजेक्शन एस्कोर्बिक एसिड यानी विटामिन सी का उपयोग भी वहाँ पे करते हैं ताकि उसकी जो ब्लीडिंग है वो ना हो। उसके अलावा अगर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन या किसी भी प्रकार का वायरल इन्फेक्शन हो गया है जिसकी वजह से उसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा डाउन है तो अपन एंटीबायोटिक्स का यूज़ करते हैं। अब डॉग के केस में जनरली यूज़ में ली जाने वाली जो एंटीबायोटिक्स होती है वो सेफ्ट्राइक्सोन होती है। सेफ्ट्राइक्सोन टेजोबैक्टम का उपयोग अपन कर सकते हैं, इंजेक्शन एमोक्सिसिलिन का उपयोग अपन कर सकते हैं, इंजेक्शन डॉक्सीसाइक्लिन अपन काम में लेते हैं, इंजेक्शन मेट्रानिडाजोल अपन काम में ले सकते हैं। उसके अलावा इंजेक्शन जेंटामाइसिन हो गया, इंजेक्शन क्लिंडामाइसिन अपन यूज़ में ले सकते हैं, या क्लोरैम्फेनिकोल जो होता है उसका उपयोग भी अपन डॉग के केस में एज ए एंटीबायोटिक ड्रग काम में ले सकते हैं। उसके बाद में बात करें दोस्तों तो कई बार जो पैरालिसिस के केस हैं या लेमनेस की जो कंडीशंस होती है वहाँ पे अपने को नर्वाइन टॉनिक काम में लेना होता है। नर्वाइन टॉनिक की तरह अपन वहाँ पे इंजेक्शन न्यूरोकाइंड भी उपयोग में ले सकते हैं या ड्रिप के माध्यम से अपन इंजेक्शन ट्राइबीवेट भी डॉग्स को दे सकते हैं। उसके अलावा बात करें दोस्तों अगर किसी प्रकार का प्रोटोजोअल इन्फेक्शन वहाँ पे हो गया है तो उस स्थिति में इंजेक्शन बेबीमिडो जो कि इमिडोकार्ब का इंजेक्शन आता है वो यूज में लेते हैं। इंजेक्शन बेरेनिल भी अपन डॉग के केस में उपयोग में ले सकते हैं। उसके अलावा किसी प्रकार की कोई सर्जरी का अगर माइनर सर्जरी का केस है तो वहाँ पे अपन लोकल एनेस्थेटिक एजेंट लिग्नोकेन का उपयोग लेते हैं, जबकि मेजर सर्जरी के केसेज में अपन जाइलाजीन और केटामाइन पर जाते हैं। तो ये बहुत सारे इंजेक्शन्स होते हैं जिनका उपयोग अपन डॉग के केस में कर सकते हैं। इंजेक्शन जो एंटीहिस्टामिनिक होता है, इंजेक्शन एविल, उसका उपयोग भी डॉग के केस में किया जा सकता है। तो ये सारगर्भित तरीके से अपन ने देखा है कि कौन कौन से इंजेक्शन अपन डॉग के केस में उपयोग में ले सकते हैं। इसी प्रकार से और किस टॉपिक पर आपको जानकारी चाहिए वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। धन्यवाद।